स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube channel Rajasthan study point पे। तो दोस्तों आज जो क्लास होने जा रही है वो REET वाले विद्यार्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज की क्लास के अंदर हम कक्षा दस की पुस्तक है एक और काफ़ी इंपॉर्टेंट पुस्तक है ये, राजस्थान का इतिहास एवं संस्कृति, जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक है, उसके अध्याय दो के अंदर हम सबसे पहले ले रहे हैं राजस्थान के प्रमुख संत एवं लोक देवता। आज की क्लास के अंदर आपको लोक देवता से संबंधित 20 क्वेश्चन होंगे और एकदम व्याख्या के साथ आपको समझाया जाएगा। सिर्फ क्वेश्चन और आंसर करना है तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट डाल दीजिए। नेक्स्ट वीडियो होगा जो सिर्फ क्वेश्चन और आंसर का ही होगा। तो आप एक रफ पेज ले लीजिए और हमारे साथ क्वेश्चनों के उत्तर दीजिए। सबसे पहला प्रश्न है हमारा, लोक देवता गोगा जी, ये कौन से देवता के बारे में बात हो रही है, उस पर आप मार्क कीजिए। को किसके समकालीन माना गया है? तो लोक देवता गोगा जी को गोरखनाथ और महमूद गजनवी, इन दोनों के या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर आप अपने पेज पे लिखिए। मैं आपको बता देता हूँ कि गोरखनाथ और महमूद गजनवी के दोनों के समकालीन कौन से लोक देवता को माना जाता है? गोगा जी को। तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा राइट रहेगा। और महमूद गजनवी ने गोगा जी को कौन सी उपाधि दी थी? जाहिर पीर की उपाधि, जिसका मतलब होता है साक्षात देवता। अब गोगा जी से संबंधित हम दो तीन बात कर लेते हैं जो अक्सर परीक्षा के अंदर पूछी जाती है। तो एकदम लिख के तैयार रख रखा है आपके लिए। तो गोगा जी के पिता का क्या नाम था? जेवर सिंह है। और माता का क्या नाम था? बाछल दे। और इनकी पत्नी का नाम अगर पूछे तो पत्नी का नाम था केमल दे। तो गोगा जी के पिता का जेवर नाम था और माता का बाछल दे और पत्नी का नाम था केमल दे, ये याद रहेगा। अब गोगा जी की जो शीर्ष मेड़ी है वो कहाँ पे है? ददरेवा चूरू के अंदर। और धुर मेड़ी कहाँ पे है? गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ के अंदर है। अब बात करें गोगा मेड़ी की, तो गोगा मेड़ी का जो मंदिर बना हुआ है वो मकबरा शैली के अंदर बना हुआ है। और इनके मंदिर के ऊपर क्या लिखा हुआ है? बिस्मिल्लाह लिखा हुआ है। इन्हें सर्परक्षक देवता भी कहते हैं।
और गोगा रसवाल पुस्तक है, वो किसके द्वारा लिखी गई है? तो कवि मेहा जी के द्वारा गोगा रसवाल पुस्तक लिखी गई है। तो गोगा जी से संबंधित जो जो क्वेश्चन अक्सर परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं, वो आपको एक साथ पढ़ा दिए गए हैं। तो एक बार रिवाइज कर लीजिए। गोगा जी का पिता का नाम जेवर सिंह है, माता का नाम बाछल दे, पत्नी का नाम केमल दे। तो इसकी एक आपको ट्रिक बताऊं, एकदम आसान सी ट्रिक है कि गोगा जी की जेब में क्या था? जेब में कमल था। तो जे से जेवर सिंह, ब से बाछल दे, कमल से केमल दे इनकी पत्नी का नाम था। तो ये तो एकदम आसान तरीके से याद रहेगा आपको। अब बात करें शीर्ष मेड़ी की, तो ददरेवा चूरू में इनका जन्म हुआ था और शीर्ष मेड़ी भी कहाँ पे है? ददरेवा चूरू के अंदर। और धुर मेड़ी पूछे तो गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ के अंदर है। और ये गोगा मेड़ी वाला जो मंदिर है वो मकबरा शैली के अंदर बना हुआ है और इस मंदिर के ऊपर बिस्मिल्लाह लिखा हुआ है और इन्हें सर्परक्षक देवता भी कहते हैं। और गोगा रसवाल पुस्तक अगर पूछे परीक्षा के अंदर तो किसके द्वारा लिखी गई है? तो कवि मेहा जी के द्वारा। तो ये हो गए हमारे गोगा जी पहले देवता कंप्लीट। और सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि पंचपीर कौन कौन से हैं, तो इसकी भी एक ट्रिक है, गोपा मेहरा। तो सबसे पहले गो से क्या बना हमारा? गोगा जी। पै से बना हमारा पाबू जी, तो पाबू जी। मे से बना हमारा मेहा जी। है से बना हमारा हड़बू जी। और रा से बना हमारा रामदेव जी। तो इसके अंदर तेजा जी नहीं है, अक्सर परीक्षा के अंदर तेजा जी ऑप्शन में दिया जाता है। तो ये याद रहेंगे, गोपा मेरा गो से गोगा जी, पा से पाबू जी, मे से मेहा जी, है से हड़बू जी और रा से रामदेव जी। ये हमारे पंचपीर हैं जिसे हिंदू और मुस्लिम दोनों मानते हैं। अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब ये क्वेश्चन हमारा गोगा जी से है फिर से कि गोगा जी का जन्म स्थान कौन सा है? तो इनमें से गोगा जी का जन्म स्थान आपको बताना है, ददरेवा चूरू, गोगा मेड़ी हनुमानगढ़, कोल्लू और आसिंद। तो आप सबको पता है कि गोगा जी का जन्म स्थान अगर आपसे पूछे तो ददरेवा चूरू और यहीं पे इनकी शीर्ष मेड़ी है और धुर मेड़ी और गोगा मेड़ी में है जो कहाँ पे है? हनुमानगढ़ के अंदर।
ये क्वेश्चन है गोगा जी से संबंधित है कि इनका पत्थर पर उत्कीर्ण सर्प मूर्ति युक्त पूजा स्थल प्राय गाँव में किस वृक्ष के नीचे होता है? तो ऑप्शन हमारा खेजड़ी, रोहिड़ा, बबुल और ओक। तो राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए होगा हमारा खेजड़ी के वृक्ष के नीचे गोगा जी की अक्सर पूजा होती है। और एक गोगा जी का जो स्थान है वो आपको बता देता हूँ, खिलेरिये की डाणी से बोलते हैं, खिलेरियों की डाणी जो कहाँ पे है? सांचौर जालोर के अंदर है। यहाँ पे गोगा जी की ओलड़ी की पूजा होती है। तो ये अक्सर परीक्षा के अंदर पूछा जाता है कि स्थान किससे संबंधित है, खिलोरियों की डाणी है कहाँ पे? सांचौर जालोर के अंदर। और कौन से लोक देवता से संबंधित है? गोगा जी से। अब गोगा जी से एक भी क्वेश्चन आया तो आप गलत नहीं करोगे। हमारे दूसरे देवता है तेजा जी। तो हमारा क्वेश्चन है तेजा जी का जन्म स्थान कौन सा है? तो ऑप्शन नंबर एक है हमारा खरनाल नागौर, ददरेवा चूरू, पनेर अजमेर, सुरसुरा किशनगढ़। तो इन चारों के अंदर तीन स्थान तो तेजाजी से संबंधित है, पनेर इनका ससुराल था और सुरसुरा किशनगढ़ के अंदर लाछा गुजरी मिली थी और उनकी गायों की रक्षा करने के लिए युद्ध करने गए थे और रास्ते में इन्हें एक सर्प मिला था और सर्प से इन्होंने वचन लिया कि मैं जाके फिर से आऊँगा, उसके बाद आप मुझे काट लेना। तो ये तेजाजी एकदम युद्ध करके आए, लाछा गुजरी की गाय बचा के लाए और अंत में सुरसुरा नामक स्थान पे सर्प ने इन्हें कहाँ पे डंस किया? इनकी जीभ पे, जीवा पे डंस किया और इनकी वहाँ पे मृत्यु हो गई। तो तेजाजी का मृत्यु स्थल पूछे तो सुरसुरा किशनगढ़ के अंदर और ससुराल पूछे तो पनेर अजमेर और खरनाल नागौर इनका है जन्म स्थान। तो हमारा ऑप्शन नंबर ए है जो राइट रहेगा। अब तेजाजी संबंधित है तो इनके पिता का नाम क्या था? पिता का नाम था ताहर जी और माता का नाम था रामकुंवरी और पत्नी का नाम था पेमलदे। अक्सर परीक्षा के अंदर इनकी पत्नी का नाम पूछा जाता है, याद रखना। पिता ताहर जी, तय से तेजाजी और तय से ही ताहर जी, और माता का नाम रामकुंवरी और पत्नी का नाम पेमलदे।
उनकी जो घोड़ी है उनका नाम था लीलण, जो आप सबको पता है कि इनकी घोड़ी लीलण के नाम पे राजस्थान में एक रेलगाड़ी भी चलती है। उनके जो पुजारी होते हैं उन्हें बोपा या घोड़ला कहते हैं। बस इतने क्वेश्चन आप याद रखोगे तेजाजी से संबंधित। और ये 500 पीर में इनका नाम नहीं आता है, ये आपको पहले ही बताया गया था। और एक अक्सर परीक्षा के अंदर प्रश्न पूछा जाता है कि काला बाला देवता कौन से हैं, कौन से? काला बाला। तो काला बाला देवता और कौन से नहीं, तेजाजी हैं। तो काला बाला देवता के रूप में किस देवता की पूजा होती है? तो राइट रहेगा हमारा तेजाजी। अब तेजाजी से संबंधित जो मंदिर हैं इनके, उनके बारे में हम चर्चा कर लेते हैं, जो अक्सर परीक्षा के अंदर आपको देखने को मिलते हैं। सबसे मुख्य मंदिर पूछे तो कौन सा है? तो परबतसर, परबतसर जो कहाँ पे है? नागौर के अंदर। ये कौन से राजा के समय बनाया गया था? जोधपुर के महाराजा अभय सिंह के समय। अब बात करें इनके दूसरे जो इम्पोर्टेंट मंदिर है उनके बारे में, वो देख लेते हैं एक साथ। एक तो है सेंदेरिया, सेंदरिया जो कहाँ पे है? अजमेर के अंदर है। एक हो गया बावता, ये भी कहाँ पे है? अजमेर के अंदर है। एक पनेर जो इनका ससुराल था वो भी अजमेर के अंदर है। और एक इम्पोर्टेंट है बासी दुगारी, बासी दुगारी जो कहाँ पे है? बूंदी के अंदर है। तो सबसे मुख्य मंदिर है इनका परबतसर नागौर के अंदर, जो जोधपुर के महाराजा अभय सिंह के काल में बनवाया गया था। दूसरा है सेंदरिया जो कहाँ पे है? अजमेर के अंदर। बावता भी कहाँ पे है? अजमेर में। पनेर भी कहाँ पे है? अजमेर में। और बासी दुगारी इंपॉर्टेंट है बूंदी के अंदर। चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट है हमारा तेजाजी की पत्नी का क्या नाम था, ये आपको करवाया गया है, अभी करवाया गया है। पेमल दे, केमल दे या फुलम दे या सूरजमल सोडा की पुत्री। तो इसका राइट आंसर आप अपने पेज पे लिख लीजिए। तो ऑप्शन नंबर ए है जो राइट रहेगा। तेजाजी की पत्नी का नाम क्या था? पेमल दे। और गोगा जी की पूछे तो केमल दे। ये किनकी है? गोगा जी की। गोगा जी की जेब में क्या था? कमल। जेवर सिंह, बाछल देवी और केमल दे। और तय से तेजाजी, ताहर जी, रामकुंवरी और पेमलदे इनकी पत्नी का नाम था। ये इंपॉर्टेंट है, तेजादशमी कब मनाई जाती है? मैं आपको गोगा नवमी बता देता हूँ कि भाद्रपद कृष्ण नवमी को कौन सा दिवस मनाया जाता है? इस दिन गोगा नवमी। और तेजादशमी कब मनाई जाती है? वैशाख की कृष्ण दशमी को या भादवे की कृष्ण दशमी को या भादवे की शुक्ल दशमी को? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट रहेगा कि भाद्रपद की शुक्ल दशमी को तेजादशमी बनाई जाती है। इंपॉर्टेंट लगा लेना इस प्रश्न को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये पाबूजी से संबंधित आ गए सबके सब क्वेश्चन है कि पाबूजी की घोड़े का क्या नाम था? तो ये पाबूजी की खुद की घोड़े नहीं थी, ये किन्हीं से मांग कर लाए गए थे। उनकी घोड़े का नाम क्या था? केसर कालमी, जो किनकी थी? देवली नामक चारण महिला थी एक, इनकी थी। अब पाबूजी के बारे में हम थोड़ी सी चर्चा कर लेते हैं। अब पाबूजी के पिता का क्या नाम था? दांदल जी। दांदल जी। और उनकी माता का क्या नाम था? कमला दे। और जन्म स्थान पूछे तो कोल्लू, जो कहाँ पे है? बाड़मेर के अंदर। और इनकी पत्नी का नाम पूछे तो फूलमदे या इन्हें सुप्यारदे भी कहते हैं। दोनों में कौन सा भी नाम परीक्षा के अंदर मिले तो आप एक नाम राइट मान सकते हैं, फूलमदे या सुप्यारदे, दोनों एक साथ नहीं मिलेंगे। और इनके सहयोगी कौन थे? चांदा और कौन था? डामा। ये दोनों भील भाई इनके सहयोगी थे। ये पाबूजी से संबंधित अक्सर परीक्षा में पूछे जाने वाले क्वेश्चन है। पिता का नाम दांदल जी, माता का कमला दे, जन्म स्थान कोल्लू बाड़मेर के अंदर है, पत्नी फूलमदे या सुप्यारदे, जो अमरकोट के सूरजमल सोडा की पुत्री थी। सूरजमल सोडा की पुत्री। और सहयोगी पूछे तो चांदा और डामा दो भील भाई थे। और इनका जो मेला है वो कोल्लू बाड़मेर के अंदर चैत्र की अमावस्या को लगता है, चैत्र की अमावस्या।
अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मारवाड़ में सर्वप्रथम ऊंट लाने का श्रेय किसे दिया जाता है? तो पाबूजी, तेजाजी या देवनारायण जी या रामदेव जी। तो सबको पता है कि पाबूजी को मारवाड़ के अंदर ऊंट लाने का श्रेय दिया जाता है। और रायका और रेबारी जाति है जो ऊंट पालक जाति है, या इन्हें हम देवासी भी बोल सकते हैं। ये क्या है? ऊंट पालक जाति है, रायका, रेबारी और देवासी। पाबूजी को अपना आराध्य देवता मानते हैं ये जातियां कि ये ऊंट पालने वाली जाति है। अगर परीक्षा में पूछे ऊंट पालने वाली जाति कौन कौन सी है, रायका, रेबारी और देवासी जाति। और इनके आराध्य देवता पूछे तो पाबूजी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। पाबूजी को किस देवता का अवतार मानते हैं? कृष्ण जी का, लक्ष्मण जी का, विष्णु जी का या हनुमान जी का? तो इसका राइट आंसर रहेगा पाबूजी को लक्ष्मण का अवतार माना जाता है। और आप सबको पता है पाबूजी की जो फड़ है, पाबूजी की जो फड़ है, जो भील जाति के भोपे होते हैं उनके द्वारा कौन से वाद्य यंत्र पर? रावण हत्ता वाद्य यंत्र पर गाई जाती है। एक तो जो पाबूजी की फड़ है वो भोपे कौन से वाद्य यंत्र पर? रावण हत्ता वाद्य यंत्र पर। और जो पाबूजी की जो वीर गाथा है जिन्हें हम पावड़े या भजन बोलते हैं, पावड़े या भजन बोलते हैं, वो किस पर? माठ वाद्य यंत्र पर गाई जाती है। तो इनके पावड़े होते हैं वो तो गाए जाते हैं माठ वाद्य यंत्र पर, और फड़ होती है जो रावण हत्ता वाद्य यंत्र पर गाई जाती है। अब इनकी जो दो पुस्तक है वो इंपॉर्टेंट है, वो आपको लिखा देता हूँ। एक तो है पाबू प्रकाश, पाबू प्रकाश जो किनकी है चर्चा करेंगे हम। एक पुस्तक और है पाबूजी रा दूहा। पाबू प्रकाश है वो तो है आसिया मोड़ जी की, आसिया मोड़ जी की। और पाबू रा दुआ है किसकी? लगराज की। ये दो इंपॉर्टेंट है, आरएस भर्ती परीक्षा के अंदर ये पाबू प्रकाश पूछी गई है, तो आप याद रखना। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये अच्छा क्वेश्चन है, कि किन के पिता के जन्म से पूर्व ही विनायक के शासक से संघर्ष से में अपने तेईस भाइयों के सहित मारे गए थे। तो वो कौन से लोक देवता के पिता थे जो विनायक के शासक के साथ अपने तेईस भाइयों के साथ मारे गए थे उनके जन्म से पूर्व ही? तो पाबूजी, तेजाजी, देवनारायण जी या रामदेव जी? तो इसका आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर गए देवनारायण जी। देवनारायण जी को आपको वैसे भी पता है, इनका जन्म स्थान पूछे तो आसिंद भीलवाड़ा के अंदर है, आसिंद भीलवाड़ा। और उनका पिता का नाम अगर पूछे तो स्वाही भोज और माता का नाम पूछे तो सेडू देवी। और पत्नी का नाम पूछे तो पीपल दे। पीपल दे इनकी पत्नी का नाम था। और इन्हें कौन से भगवान का अवतार मानते हैं? विष्णु भगवान का। ये छोटी छोटी बातें हैं जो आपको याद रखनी है। और देवनारायण जी की जो फड़ है, इससे अक्सर परीक्षा के अंदर क्वेश्चन बनते हैं। इनकी जो फड़ है वो गुर्जर भोपों के द्वारा, गुर्जर भोपों के द्वारा कौन से वाद्य यंत्र पर? जंतर वाद्य यंत्र पर, जंतर वाद्य यंत्र पर गाई जाती है। तो याद रहेगा इनकी जो फड़ है वो गुर्जर भोपों के द्वारा जंतर वाद्य यंत्र पर विष्णु का अवतार इन्हें मानते हैं। पत्नी का नाम पीपल दे था, माता का नाम सेडू देवी और पिता का नाम स्वाई भोज था। जन्म स्थान आसिंद भीलवाड़ा। और एक इम्पोर्टेंट बात है, इनके जो मंदिर होता है उनके मंदिर में मूर्ति नहीं बल्कि ईंटों की पूजा होती है। किनकी? ईंटों की पूजा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, जयसिंह देव परमार की पुत्री पीपलदे से किस लोक देवता का विवाह हुआ था? तो ये किनकी पुत्री थी? जयसिंह देव परमार की पुत्री थी पीपलदे। और अभी अभी आपको करवाया गया है ऑप्शन नंबर गए देवनारायण जी के साथ इनका विवाह संपन्न हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, किस लोक देवता ने फिरोज तुगलक के मालवा के सूबेदार निजामुद्दीन औलिया थे, इनकी सेना को परास्त किया था? तो देवनारायण जी, मल्लीनाथ, रामदेव जी या तल्लीनाथ। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर है मल्लीनाथ जी निजामुद्दीन की सेना को परास्त किया था। अब मल्लीनाथ जी से संबंधित एक तो इनका मंदिर है जो अक्सर परीक्षा के अंदर बार बार पूछा जाता है। तो इनका मंदिर कहाँ पे है? तीलवाड़ा, बाड़मेर के अंदर। और कौन सी नदी के तट पर है? लूणी नदी के तट पर। ये क्वेश्चन इतनी बार पूछा गया है कि पूछो ही मत, इंपॉर्टेंट लगा लेना कि मल्लीनाथ का जन्म स्थान कौन सा है? तो तिलवाड़ा बाड़मेर। और कौन सी नदी पूछे तो लूणी नदी के किनारे इनका मंदिर बना हुआ है। और इनकी पत्नी का नाम था क्या था? रूपादे, रूपादे। और इनके गुरु का नाम था उगम सिंह भाटी, उगम सिंह भाटी। और इनके दो जो फेमस है, अक्सर परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं, एक तो कुंडापत का आयोजन इन्होंने करवाया था। कुंडापत की स्थापना कब की थी? तेरह सौ निन्यानवे के अंदर। और तेरह सौ निन्यानवे के अंदर ही हरि कीर्तन का आयोजन करवाया गया था। ये कुंडा पंथ वाला क्वेश्चन ग्राम सेवक भर्ती परीक्षा के अंदर पूछा गया है कि कुंडा पंथ की स्थापना कौन से लोक देवता ने की थी? तो मल्लीनाथ जी ने। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। किस लोक देवता की रानी का नाम रूपादे था? एक साथ ही हमारा क्वेश्चन सही हो गया, मल्लीनाथ जी। और इनका मंदिर है तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर। किस लोक देवता का प्रतिवर्ष चैत्र कृष्ण एकादशी से लेके चैत्र शुक्ल एकादशी तक विराट पशु मेला बढ़ता है? तो वो कौन से लोक देवता है? मल्लीनाथ जी, रामदेव जी या तल्लीनाथ जी या मामादेव? तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट रहेगा, मल्लीनाथ जी। ये सबके सब क्वेश्चन माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की पुस्तक कक्षा दस से संबंधित है, तो एकदम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको व्याख्या नहीं चाहिए तो कमेंट बॉक्स के अंदर आप बोल सकते हैं, सिर्फ क्वेश्चन और आंसर पर ही चर्चा होगी। फिर किस लोक देवता का जन्म बाड़मेर जिले के सिवी तहसील के उंडू काश्मीर गांव के अंदर हुआ था? तो बाड़मेर के अंदर हुआ था, सिवी तहसील है, उंडू काश्मीर गांव है। तो रामदेव जी, तेजा जी, पाबू जी या गोगा जी? गोगा जी आपको बता दिया गया है ददरेवा चूरू, पाबू जी का है कोलूमुंड, और तेजा जी का खरनाल नागौर। बच्चे रामदेव जी, इनका जन्म कहाँ पे हुआ है? उंडू काश्मीर गांव, बाड़मेर जिले की सिवी तहसील के अंदर। तो ऑप्शन नंबर क्या हमारा राइट रहेगा। अब रामदेव जी से संबंधित आपको सभी फैक्ट वैसे भी याद होंगे। इनके पिता का नाम था अजमालदे, अजमालदे। इनके पिता का नाम अजमाल जी, माता का नाम मैणादे और पत्नी का नाम नेतल दे। और इनका मंदिर कहाँ पे है? रूणीचा, जो कहाँ पे है? जैसलमेर के अंदर। और इनके गुरु अक्सर परीक्षा के अंदर पूछे जाते हैं, तो इनके गुरु का नाम आपको याद रखना है। तो कौन थे? बालीनाथ जी और इन, इनके गुरु बालीनाथ जी का मंदिर कहाँ पे है? मंसूरिया की पहाड़ी थी, जो कहाँ पे है? जोधपुर के अंदर, मंसूरिया पहाड़ी जो है जोधपुर के अंदर। और इनके घोड़े को बोलते हैं लीलो, और झंडा होता है रामदेव जी का बोलते हैं, उसे बोलते हैं नेजा, और जागरण को बोलते हैं जम्मो, और जो मेघवाल भक्त होते हैं उनको बोलते हैं रिखिया। और अक्सर बार बार परीक्षा के अंदर रामदेव जी से संबंधित क्वेश्चन रिपीट होने वाला कौन सा है कि कामड़िया पंथ की शुरुआत किसने की थी? रामदेव जी ने, कामड़िया पंथ। और कामड़िया पंथ पे कौन सा नृत्य? तेरह ताली, तेरह ताली नृत्य। अब इनके जो प्रमुख मंदिर है वो आपको एक साथ मैं बता देता हूँ। पहला तो आपको बता दिया रुणिचे, जो कहाँ पे है? जैसलमेर के अंदर। दूसरा कौन सा है? पोकरण। ये पोकरण क्षेत्र कौन से लोक देवता ने इन्हें दिया था? मल्लीनाथ जी ने, अगर प्रश्न पूछे तो। और मंसूरिया की पहाड़ी कहाँ पे है? जोधपुर के अंदर। इनके गुरु बालीनाथ जी का मंदिर भी है वहाँ पे, और इनका भी मंदिर है। और हल्दाना, हल्दीना अलवर के अंदर। और छोटा रामदेवरा कहाँ पे है? गुजरात के अंदर। ये सभी प्रश्न आप याद रखेंगे। पिता का नाम अजमाल दे, माता का मेणा दे, पत्नी का नेतल दे। रुणिचा जैसलमेर के अंदर इनका मंदिर है, सबसे प्रमुख मंदिर है। इनके गुरु बालीनाथ जी थे और इनका मंदिर है मंसूरिया के पहाड़ी जोधपुर के अंदर। भक्तों को रिखिया बोलते हैं, घोड़ी को लीलो बोलते हैं, झंडा को नेजो, जागरण को जम्मो। कामड़िया पंथ की शुरुआत रामदेव जी ने की थी। और कामड़िया पंथ पे कौन सा नृत्य है? तेरह ताली नृत्य। मंदिर पूछे तो रुणिचा मंसूरिया की पहाड़ी जोधपुर के अंदर, रुणिचा जैसलमेर के अंदर, पोकरण जैसलमेर के अंदर, हल्दीना अलवर और छोटा रामदेवरा गुजरात के अंदर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि रामदेव जी ने पोखरण क्षेत्र किस लोक देवता से प्राप्त किया था? तो मल्लीनाथ जी, तलीनाथ जी, गोरखनाथ जी या भैरव नामक क्रूर व्यक्ति। तो पोखरण पे भैरव नामक क्रूर व्यक्ति की जो अराजकता फैली थी उसको समाप्त किया था। हमारा प्रश्न है कि ये जो पोखरण का क्षेत्र है रामदेव जी ने कौन से लोक देवता से प्राप्त किया था? तो ऑप्शन नंबर क हमारा राइट रहेगा, मल्लीनाथ जी से। इंपॉर्टेंट लगा लेना, ये माध्यमिक शिक्षा बोर्ड के अंदर क्वेश्चन है जैसे का जैसा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, रामदेव जी की पत्नी का क्या नाम था? अभी आपको करवाया गया है नेतल दे, इनकी पत्नी का नाम था। रामदेव जी को हिंदू किस देवता के अवतार के रूप में पूजते हैं?
तो इन्हें हिंदू विष्णु या विष्णु जी के अवतार में पूछते हैं। तो ऑप्शन नंबर गया हमारा राइट रहेगा, विष्णु या कृष्ण भी हो सकता है, दोनों एक साथ ऑप्शन के अंदर नहीं आएंगे। और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, कौन से लोक देवता जैसलमेर के राव रणदेव भाटी से युद्ध करते हुए वीरगति को प्राप्त हो गए थे? इंपॉर्टेंट लगा लेना। ये पांच पीरों में से एक देवता है, आपको बता देता हूँ। तो हड़बूजी, पाबूजी, मेहाजी मांगलिया या मल्लीनाथ जी। तो इसका राइट आंसर रहेगा मेहाजी मांगलिया। और इनकी घोड़े का क्या नाम था? तो इनके घोड़े का नाम था हमारा किरण काबरा। बस ये दो ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं मेहाजी मांगलिया से। एक तो ये पाँच सौ पीरों में शामिल है, एक इन्होंने रणदेव भाटी से युद्ध किया था और इनके घोड़े का नाम पूछे तो किरण काबरा। आज का अंतिम क्वेश्चन हमारा, हड़बूजी को बेंगटी गांव किस राजा ने प्रदान किया था? तो राव लूणकरण, राव जोधा, अकबर ने या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन नंबर ख हमारा राइट रहेगा। राव जोधा ने हड़बूजी को बेंगटी गांव भेंट में दिया था। अब थोड़ी सी बातें हड़बूजी की कर लेते हैं हम। हड़बूजी का जन्म स्थान पूछे तो पूछा गया परीक्षा के अंदर बुंदेल नागौर के अंदर है। ये रामदेव जी के मौसेरे भाई थे और इनके भी गुरु कौन थे? जो रामदेव जी के गुरु थे बालीनाथ जी। और इन्होंने जो राव जोधा है इनको मंडोर जीतने का आशीर्वाद दिया था और इसके बदले जोधा ने मंडोर जीत के बेंगटी गांव इन्हें भेंट किया था। और इसी बेंगटी गांव में ये बूढ़ी तथा विकलांग गायों की सेवा किया करते थे। तो दोस्तों अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए और सिर्फ आपको क्वेश्चन को और आंसर पर ही चर्चा करनी है तो कमेंट बॉक्स के अंदर आप बता दीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। एक क्वेश्चन आपको मैं पूछ लेता हूं, एक लोक देवता से संबंधित है। ये तीन क्वेश्चनों के आप आंसर कमेंट बॉक्स के अंदर देंगे। एक तो तल्लीनाथ जी का मुख्य मंदिर कहाँ पे है, और बिग्गा जी का मंदिर कहाँ पे है, और फत्ता जी का मंदिर कहाँ पे है। इन तीनों के क्वेश्चन आप कमेंट बॉक्स के अंदर करोगे। इनके मुख्य मंदिर पूछे हैं, सिर्फ इतना ही आंसर देना है आपको। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।